हेलो, पिछली वीडियो में हमने इंडेक्स्ड एरे के बारे में जाना। आज हम इस वीडियो में Associative array के बारे में जानेंगे। तो सबसे पहले Associative array इसकी डेफिनेशन जानेंगे। तो Associative array की डेफिनेशन है, कार्य करने की दृष्टि से Associative array इंडेक्स्ड एरे के समान ही है, लेकिन इंडेक्सिंग के संदर्भ में वह अलग अलग है, वह अपने सूचकांक के संदर्भ में भिन्न है। इसके बाद प्रत्येक वैल्यू को स्ट्रिंग डेटा टाइप्स के यूज़र डिफाइंड कीज़ के साथ असाइन किया जा सकता है। तो ये Associative array इसकी डेफिनेशन है। इसके बाद हम इसको आगे प्रोग्राम के ज़रिए समझेंगे। तो यहाँ पे ये Associative array का ये प्रोग्राम है, write a program to create an associative array. तो इस प्रोग्राम को हम यहाँ पे नोटपैड में जाके समझेंगे। तो ये जो प्रोग्राम है ये नोटपैड में हमने Associative array का प्रोग्राम बनाया हुआ है। तो सबसे पहले हमने यहाँ पे लिखा हुआ ऊपर एच टी एम एल, इसके बाद यहाँ पे बॉडी, इसके बाद यहाँ पे हेडिंग का यूज़ किया हुआ है एच वन, यहाँ पे php को स्टार्ट किया हुआ है। इसके बाद यहाँ पे ये जो है ये लाइन सारी ये, ये है यहाँ पे हमने बनाई हुई है Associative array. तो यहाँ पे ये देखो क्या क्या है, ये यहाँ पे हमने ये लिखा हुआ है वेरिएबल नेम। तो वेरिएबल नेम क्या है यहाँ पे दिया हुआ है सैलरीज, ये हमने वेरिएबल नेम दिया। इसके बाद यहाँ पे लिखा हुआ है इक्वल टू, और इसके बाद यहाँ पे लिखा हुआ है एरे। तो एरे क्या है, एक कीवर्ड है, तो ये कीवर्ड हमने लिखा। और ये जो राउंड ब्रैकेट में हमने लिखा हुआ है यहाँ से लेके यहाँ तक ये है, यहाँ पे हमने Associative array बनाया हुआ है। ये देखो कैसे, यहाँ पे ये जो बीजे लिखा हुआ है इसको बोला जाता है की, और ये जो लिखा हुआ है हमने seven five zero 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 zero, ये क्या है, इसको बोला जाएगा वैल्यू। फिर ये कॉमा लगाया, फिर यहाँ पे हमने क्या लिखी की, और इसके बाद इसकी जो इस की की जो Associative वैल्यू है ये है one zero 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 zero, ये सुरेश की यहाँ पे Associative वैल्यू है। इसके बाद फिर कॉमा लगाया, फिर अमित की ये Associative वैल्यू ये है फाइव जीरो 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 जीरो, क्योंकि ये जो बीजे नाम की की है ये एसोसिएट कर रही है इस वैल्यू से, ये सुरेश नाम की की है ये जो एसोसिएट कर रही है इस वैल्यू से, और ये जो अमित है की ये एसोसिएट कर रही है इस वैल्यू से। तो ये जो बनी ये Associative वैल्यू बनी। अब हम यहाँ पे स्टेटमेंट निकालेंगे, जैसे यहाँ पे देखो echo salary of Vijay is, इसके बाद यहाँ पे कनकैट ऑपरेटर यूज़ किया हुआ है, इसके बाद यहाँ पे लिखा हुआ है वेरिएबल सैलरीज। तो ये जो वेरिएबल नेम दिया हुआ है वो हम यहाँ पे ये लगाएंगे, वेरिएबल सैलरीज, किसकी सैलरी आनी चाहिए यहाँ पे विजय, तो यहाँ पे हमने ये स्क्वायर ब्रैकेट में लिखा विजय।
विजय लिखने के बाद यहाँ पे कनकैट ऑपरेटर यूज़ किया, इसके बाद यहाँ पे ब्रेक दी। पहले तो इसकी आनी चाहिए विजय की सैलरी, तो विजय की सैलरी क्या है, ये विजय की सैलरी है ये ऊपर वाली seven five zero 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 zero, ये विजय की सैलरी है, ये आनी चाहिए। इसके बाद सेकंड स्टेटमेंट ये क्या डिस्प्ले करनी चाहिए, इको, यहाँ पे सैलरी ऑफ सुरेश, सुरेश की सैलरी आनी चाहिए इज़, यहाँ पे कनकैट ऑपरेटर यूज़ किया हुआ है, इसके बाद वेरिएबल सैलरीज और यहाँ पे स्क्वायर ब्रैकेट में लिखा हुआ है सुरेश, फिर यहाँ पे ब्रेक कमांड यूज़ की हुई है। फिर यहाँ पे थर्ड है statement echo salary of Amit is, इसकी भी आनी चाहिए। तो यहाँ पे हमने वैसे ही लिखा वेरिएबल सैलरीज, इसके बाद स्क्वायर ब्रैकेट में अमित और इसके बाद ब्रेक लगाई हुई है। तो पहले क्या करेगा ये हमें तीनों की वैल्यू यहाँ पे बताएगा। तो यहाँ पे ये देखो विजय की सैलरी जो है ये है और सुरेश की सैलरी यहाँ पे ये है और ये अमित की सैलरी जो है ये है। तो ये हमें बताएगा कि सबसे पहले आएगा सैलरी ऑफ विजय इज़ ये है, इसके बाद सैलरी ऑफ सुरेश इज़, इसके बाद ये आएगी, इसके बाद सैलरी ऑफ अमित इज़, इसके बाद ये आएगी फिफ्टी थाउजेंड। तो ये तो आ गया इसके लिए। अब हम यहाँ पे ये भी चेक करना चाहते हैं कि हमें ये बताओ कि जो विजय की सैलरी है वो हाई है, तो ये हमें शो भी करे। तो यहाँ पे लिखेंगे वेरिएबल सैलरी विजय यहाँ पे इज इक्वल टू हाई, इसके बाद हम लिखेंगे सैलरीज सुरेश इज़ मीडियम, तो सुरेश की सैलरी मीडियम है। इसके बाद यहाँ पे लिखेंगे सैलरी अमित लो, तो अमित की सैलरी जो है लो है। तो ये भी हमें बताए कि किसकी सैलरी हाई है, किसकी मीडियम है और किसकी लो है। तो यहाँ पे ये बताने के लिए कि किसकी हाई है, किसकी मीडियम है, किसकी लो है। तो यहाँ पे हम ये स्टेटमेंट लिखेंगे echo salary of Vijay is, यहाँ पे लिखेंगे सैलरी, यहाँ पे विजय लिखेंगे, फिर यहाँ पे ब्रेक देंगे। इसके बाद सेकंड इसकी भी बताएंगे सैलरी ऑफ सुरेश इज़, यहाँ पे फिर यहाँ पे वेरिएबल सैलरी लिखेंगे, स्क्वायर ब्रैकेट में सुरेश लिखेंगे, फिर ब्रेक देंगे। इसके बाद थर्ड के लिए यहाँ पे यूज़ करेंगे echo salary of Amit is variable salary, इसके बाद स्क्वायर ब्रैकेट में अमित, इसके बाद ब्रेक। तो सबसे पहले हमें क्या बताएगा ये कि विजय की सैलरी कितनी है, सुरेश की सैलरी कितनी है, अमित की कितनी है। उसके बाद हमें ये बताएगा कि ये हाई किसकी है, मीडियम किसकी है और लो किसकी है। इस फाइल को सेव एज करेंगे। ये देखो सेव एज पे क्लिक किया और सेव एज पे क्लिक करने के बाद सी ड्राइव को ओपन करेंगे और यहाँ पे बाम सिक्सटी फोर यहाँ पे क्लिक करेंगे। इसके बाद डब्ल्यू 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 फोल्डर को ओपन करेंगे। ये ओपन करने के बाद प्रोजेक्ट फोल्डर ओपन किया और ओपन करने के बाद यहाँ पे हम फाइल का नेम देंगे। तो यहाँ पे हमने फाइल का नेम दिया H J, H J file name दिया। इसके बाद डॉट पी एच पी, ये php की एक्सटेंशन लगाई। इसके बाद इसको यहाँ पे सेव कर देंगे। ये सेव कर दी। सेव करने के बाद इसको मिनिमाइज़ करेंगे। इसके बाद बाम सर्वर इसको ओपन करेंगे। तो ये बाम सर्वर ओपन होके यहाँ पे टास्क बार में आ गया है। ये देखो यहाँ पे हमने क्लिक किया। क्लिक करने के बाद यहाँ पे लोकल होस्ट इसको ओपन करेंगे। लोकल होस्ट पे क्लिक करने के बाद ये लोकल होस्ट विंडो ओपन हो जाएगी। यहाँ पे सबसे ऊपर लिखेंगे हम लोकल होस्ट, इसके बाद फॉरवर्ड, इसके बाद यहाँ पे लिखेंगे प्रोजेक्ट। ये प्रोजेक्ट लिखा, इसके बाद फॉरवर्ड स्लैश, इसके बाद फिर फाइल का नेम लिखेंगे। फाइल का नेम हमने दिया था एच जे, तो एच जे ये फाइल नेम लिखा। इसके बाद डॉट PHP, ये डॉट PHP लिखा। इसके बाद एंटर प्रेस करेंगे। तो ये देखो यहाँ पे एसोसिएट एरे यूज़ करके हमें ये आउटपुट मिली। तो यहाँ पे ये जो फर्स्ट स्टेटमेंट है, ये देखो echo salary of Vijay is, यहाँ पे ये आ गया सैलरी ऑफ विजय इज. तो विजय की सैलरी क्या थी, यहाँ पे ये देखो ये सैलरी थी seven five zero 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 zero, ये सैलरी थी। तो यहाँ पे ये प्रिंट होके आ गया, ये देखो ये सैलरी आ गई विजय की। इसके बाद सेकंड आई, ये देखो echo salary of Suresh is, तो सुरेश की सैलरी क्या है, ये देखो हमने एसोसिएट एरे में यूज़ किया हुआ है सुरेश, ये की है। इसके बाद ये जो एसोसिएट कर रहा है इस वैल्यू से एसोसिएट कर रहा है। तो ये देखो इसकी सुरेश की सैलरी क्या है one zero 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 zero, तो ये आ गई सैलरी ऑफ सुरेश इज, ये देखो one zero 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 zero, ये सैलरी सुरेश की है। इसके बाद अगला जो है ये देखो इसको आगे करते हैं, ये ये आगे किया, ये सैलरी अमित की अब बताएगा। ये देखो अमित की क्या है फिफ्टी थाउजेंड। ये देखो थर्ड स्टेटमेंट है echo salary of Amit is, यहाँ पे सैलरीज, इसके बाद यहाँ पे अमित, अमित की सैलरी पूछी है, तो अमित की सैलरी क्या है, ये देखो salary of Amit is fifty thousand. इसके बाद हमें ये चाहिए कि हाई सैलरी किसकी है, मीडियम सैलरी किसकी है और लो सैलरी किसकी है। तो यहाँ पे हाई सैलरी जो है विजय की है, मीडियम सुरेश की है और यहाँ पे लो जो है अमित की है। तो ये हमें शो करे, तो यहाँ पे हमने स्टेटमेंट बनाई हुई है echo salary of Vijay is, तो यहाँ पे सैलरी विजय, तो सैलरी विजय हमने क्या लिखा हुआ है यहाँ पे, ये देखो सैलरी विजय हाई लिखा हुआ है, तो ये हमें हाई शो करेगा। ये देखो यहाँ पे ये क्या दिया हुआ है सैलरी विजय इज हाई. इसके बाद सेकंड स्टेटमेंट हमने यूज़ की हुई है सैलरी ऑफ सुरेश इज, यहाँ पे सैलरी सुरेश, तो यहाँ पे हमने क्या दिया हुआ है सैलरी सुरेश की मीडियम है, तो यहाँ पे आउटपुट आ गई salary of Suresh is medium, ये मीडियम आ गई। अमित के लिए यहाँ पे हमने क्या भरा हुआ है लो, तो ये क्या शो करेगा, यहाँ पे सैलरी ऑफ अमित इज़, यहाँ पे सैलरी अमित, तो अमित के लिए क्या यहाँ पे यूज़ किया हुआ है, लो। तो ये देखो यहाँ पे आ गया salary of Amit is low. तो सबसे ज़्यादा सैलरी ये है बिजी की है, उसके बाद मीडियम यहाँ पे सुरेश की है और लो जो है अमित की है, इसकी सैलरी फिफ्टी थाउजेंड है। तो ये लो सैलरी है। तो यहाँ पे ये हमें आउटपुट बता रहा है। तो ये देखो ये जो पहली लाइन थी यहाँ पे हमने एसोसिएट एरे बनाया हुआ है। तो यहाँ पे एसोसिएट एरे बनाती बार हमें एक ध्यान रखना है कि ये जो की है, जैसे बिजी नाम की की है, ये एसोसिएट कर रहा है इस वैल्यू से। इसके बाद हमने यहाँ पे कोमा लगाना है। अगर हम यहाँ पे कोमा नहीं लगाएंगे तो यहाँ पे हमें कुछ भी डिस्प्ले नहीं करेगा, यहाँ पे एरर शो करेगा। ये देखो यहाँ पे हमने कोमा लगाया हुआ है, तो इस कोमा को हम यहाँ पे हटा देंगे। ये भी हटा दिया और ये भी हटा दिया। अब देखो इस फाइल को हम यहाँ पे सेव कर देते हैं। ये देखो सेव कर दी। सेव करने के बाद जब हम यहाँ पे इसको देखेंगे तो हमें यहाँ पे आउटपुट दिखाई नहीं देगी, यहाँ पे एरर शो करेगा। ये देखो यहाँ पे इसको रिफ़्रेश करते हैं, ये रिफ़्रेश किया तो यहाँ पे हमें आउटपुट दिखाई नहीं दे रही है, यहाँ पे एरर शो कर रहा है। तो यहाँ पे एसोसिएट एरे बनाती बार हमें ये ध्यान रखना है कि ये जो की लिखी हुई है इसकी एसोसिएट वैल्यू ये है, इसके बाद कोमा लगाएंगे, फिर आगे की लिखेंगे, फिर एसोसिएट वैल्यू ये लिखेंगे, इसके बाद फिर कोमा लगाएंगे। इसको सही करने के लिए फिर हम यहाँ पे ये वैल्यू लिख के यहाँ पे कोमा लगा देते हैं। ये कोमा लगाया, इसके बाद आगे ये भी यहाँ पे कोमा लगाना है, ये ये देखो यहाँ भी कोमा लगाया। अब जब हम इसको सेव करेंगे, ये सेव पे क्लिक किया, सेव करने के बाद जब हम इसको रिफ़्रेश करेंगे तो यहाँ पे हमें आउटपुट दिखाई देगी। ये देखो रिफ़्रेश किया तो रिफ़्रेश करने के बाद ये देखो हमारे सामने यहाँ पे आउटपुट आ गई। तो इस तरह से Associative array काम करता है। तो इस वीडियो में हमने Associative array के बारे में जाना। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल. धन्यवाद।